इसके वाद रिकॉर्ड हो रही है इसना वाद रिकॉर्ड हो गी तुम्हों की आवाद नहीं आगी लेकिन मेरी आवाद में रिकॉर्ड हो रही होगी ठीक है अब सब्सक्राइब गुष को रहा है और हमने कुछ कौन कौन सी टाइप होती है तो नहीं होती यह अपर यह पर सर्म वार होती है बल्कुल वारत रही त्याप होती थे भूछ साही यह तो नहीं होती है यह आप यह उसक्राइब को हाँ बहुत सारे टाइप की डेटा को करती है नंबर असको भी करती है टैक्स को भी करती है और कि अब डेगल और फ्लोट ठीक है अच्छा अभी बहुत सारे टाइप्स होती है लॉंग होती है शॉट होती है यूशॉट होती है बहुत सारे टाइप्स होती है कौन बोल रहा है कि कि यहां पर यहां पर यहां पर यह इंता है के वो अल्मुस्ट ना को इसमें फिर्ट्राइब कर रहा होता था करेक्टर्स को भी बाकि चार वो तो अलग ही है कर सकते हैं लेकिन आप वार में भी यूज कर सकते हो बाकि चार भी आपके जो तुर को पर सकते हैं कि आपके चार एक राक्य कर सकते हैं और आपके वार सब को पिल सकते हैं निंबर को भी कर सकते हैं आप गर The First कि लाख काम किया था आप बोधेख लेता है मुझम तुम डबल डबल जगह से क्यों ऑनलाइन आ रहे हो अच्छा लास्ट लास्ट वान ने ग्वेंबल छोटी सी बनाई थी है ठीक है और इसके अंदम नहीं सीखा था कि ये सब चीज़ें क्या होती है ये क्या है ये सब क्या है यूजर इंपूट ने न सीखा दाम ने ठीक है एडम ओनलाइन हो ओनलाइन हो अच्छा एडम देखो तो पहरे स्टार्टेंग अंदर अगर यहां देखो ना तो लिखा वहता है यूजिंग यूजर पर किंसे हं यूजर पर फाइव स्ट्राल मंसे स्वेट्म Great root फाव् महास पर यूजर के लुकर पर नेम स्पेस एक्जाक्ली बिल्कुल यह जो माय आप है यह नेम स्पेस है यह माय आप क्या है मेरी अप्लिकेशन का नाम है मेरी अप्लिकेशन का नाम जाने नेम स्पेस के साथ शोगा ठीक है अच्छा है अब मेरी अप्लिकेशन समझ लो एक रोबोर्ट है मेरे रोबोर्ट के नाम है program ठीक है मैंना अपना robot का नाम रखा है program मेरा जो mind है वो यह है मेरे robot का mind है अब जो भी हम काम perform करेंगे let's say मैं कुछ भी करूँगा तो वो कैसे करूँगा अपने robot के mind से करूँगा यह है तो जो कुछ भी code मेंने चलाना है यानि मैं चाहता हूं कि यह code इंस्सक्यूट हो यह code चले तो वो कैसे चलेगा वो इस code में रखे जब तक मैं कोई भी अपना code इस में नहीं रखोंगा न वो code आगे रण नहीं होगा वो code आगे प्रोसीड नहीं करेगा स्केट्टिक वोइड में इस चैटिक कीवरड होता है एक देखो कि यह चैटिक टीवड होता है वोइड क्या होता है ऐसे मैसट जो कुछ रिटेंड नहीं करते पता है तुम्होंगों को अैति ल्याद है ऐसा सब्सक्राइब या टें अहीं तो यह वाइट क्या होते हैं ऐसा मेटसट जो कोई इसकी कोई टाइप नहीं होती है ठीक है वाइट का मतब लेक्ट से कुछ भी नहीं या इस तरह समझे लो कि कुछ भी नहीं ठीक है तो वाइट कुछ रिटर्ण नहीं करता कोई टाइप नहीं होती है आप कुछ भी पास कर सकते हो नंबर रिटर्ण कर सकते हो यहाँ पे ठीक है कोई टेक्स रिटर्ण कर सकते हो कोई भी टाइप आप डेटर्ण कर सकते हो अच्छा फिर उसके बाद यह इस मैजट का नाम है औ क्या है स्प्रिंग से क्या होगा कि क्या होगा यहां पर ए यहां पर है क्यों इखा वा जो आप नीचे देखो क्या लिखा हुआ है अरे भाई ये ये क्या लिखा हुआ है अरे लिखा हुआ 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 है ये क्या होता है एक में मैस डे लाजमी होता है मैं यह नहीं लिखोंगा ना तो यह मैं नहीं चलेगा ठीक है यह लाजमी होते हैं C-Sharp के अंदर तुम लोग ने भी लिखने तो यह जो रेफ्रेंसे यह कहलो कि यह यहां परमेटर्स के अंदर लाजमी तुम लोगोने बास करना है ठीक है यह यह यहां मतलब ही argument है ठीक है मतलब कमालेटर्स के अंदर यह लिखोंगे की है थी कुछ करते हैं अब कुछ रिटर्स करते हैं Unremen अर्गिम क्या अंदर खोशे सकते हैंğanिक करते हैं जो गर्यों के अंदर individuals करते हैं Algumens आगे उनके उत्हों लेकिन यह जो अर्गुमेंट्स हैं कि .net के framework का जो code है उसकी जो source execute करने के अंदर फाइला देता है यह जो argument है यह basically predefined argument भी कहा जा सकता है तो मैं इसे predefined argument भी कह सकते हो इसके references भी है आपर आ रहेंगे देखो तुम configure कर सकते हो इसको अभी मैंने कुछ नहीं करना है मैं भी इसके साथ कुछ नहीं कर रहा है यह क्या भी रहा कि आप इसे मजीद कर सकते हैं लेकिन मैंने कुछ नहीं करना है देखो visual studio एक ऐसी IDE है जो आपको बहुत सारी चीज़ें पर वाइड करता है अक्तर ऐसा code होगा तो में लिख रहे होगे तुम्हें code का मतलब कैसे बता चल रहा है यह string है यह यह नेम है यहां पर लिखावाजी यह देखो इसके बारे में hover करोगे इसके उपल लिखवाज़ लोकल वेरियेबल श्रिंग टाइप है और उसका नाम नेम है किसी भी वेरियेबल पर क्लिक करो और तुम प्रेस करो F10 कि इसके बाद किसी भी चीज़ पर क्लिक करो राइट क्लिक करो ठीक है और इसके बाद देखो यहां पर रिखाव है क्या गोटू कर दो यह वेरियेबल कहा है यह इसे ही कहते हैं कि कोई भी वेरियेबल नया बनाना नया बनाओ और यहीलि और इसकी टाइप को बता दोगी जी यह की tuyp है और declare करना के सहे हैं कि क्वे वेडियבल नया बनाओ अब थैक्क्त बांदी आप आप तो दुरेतल लिए अब आप और ईसकी टायप बतानी है तो यह definition भी हो गई और initialization का होती है क्या किसी भी variable को value assign करो इस बिलकूल आच्छा लेक्ट से मैं इसके लिए इससे खूंट करता हूं मेरे फिर यह को लेशन करके देख लएख करके आपता हूं कि किया इसका लेशन करते सकते नहीं है कोई पर लेशन करते हैं कि कोई definition है नहीं है इसका मतलब यह चीज़े यहीं पर बन लए है कि class का keyword है यह कहीं define हुआ हूँ है क्यों क्यों कि क्लास के keyword है यहीं पर define हूँ है ठीक है यह कहीं और गाई नहीं रहा चलो यह console लिखा हूँ है है यह कंसों लिख्या हुए राइट क्लिक करो को टू इफिनेशन करो कि एक मैथड है सी श्याइब का प्री डिफाइन ठीक है तो कहीं न कहीं अगर इक प्री डिफाइन मैथड है तो सी लेंगूज के अंदर हमने एक प्री डिफाइन मैथड पढ़ादा प्रींट अपुट इस तरह के method पढ़ेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं था कि वह कहा है defined है, but, visual studio.net के framework में आपको गया फाइनी देता है, कि आप जो भी method बना वाइना पहरे से, जो भी method सीशार कहती है, .net कहता है कि यह पहरे से मैंने बना दिया, ठीक है, तो .net आपको उसकी definition तक रसाई प्रोवाइड करता है, अब देखो इसमें जितने भी console के नाम से प्रोग्राम्स है न, methods है, उन सब का code तुम्हें आपके दिखा दिया, यह पब्लिक static class, console, ठीक है, पब्लिक static int, यह सारे जितने methods के नाम से तुम्हें दिखा दिया, यह basically define हुए है न, वहाँ पे जागे, इस लिए, और हम आप इस पे काम कर रहे है, इसको हम use करते हैं, ठीक है, जैसे normal method के यूज करते हैं, method का नाम लिखा, argument पास की और यूज कर दिया, use call हो गया method, ऐसी console.rightline user है, अच्छा देखो, variable कैसे लेंगे आपे, string और name, यह declaration और definition हो गई, then हमने क्या गिया, name को equals to किया, किसके, console.readline के, console.readline, console.readline, as a user input लेने के काम आता है, किसके काम आता है, user input लेने के काम आता है, इसमें होगा क्या कि हम name और age दो चीज़ों का input ले रहे हैं, अब bunny age, int, integer, int क्यों ले रहा हूं है, क्यूंकि कौन सी type है यह, exactly, ठीक है, तो इसकी data type में रख रहा हूं integer, हमने 10 minutes के लिए मीटिंग ऑफ करके दुबारा on करेंगे, क्यूंकि यह limit दे रहा है, यह, यह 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 मुकमल तौर पर मुझे provide नहीं कर रहा है, कि मैं बिल्कुल unlimited time के लिए करूं, यह limit दे रहे 10 minutes के बाद नहीं खतम हो जाएगा, ठीक है, तो यह समझते है, इसके बाद next session है वो start करता है, अच्छा, यह control.readline क्या करता है, user input लेता है, इसके बाद age का input लेना था, अब मसला ही है कि age का input इसके ले रहा था, लेकिन आ रहा था मेरे पार error, error क्या कह रहा था, वो यह क्या रहा था कि console.readline ना हमेशा string को get करता है, तो console.readline बना है string के लिए, console.readline पर click करता है, ठीक है, go to definition, तो console.readline ना string के लिए बना है, क्या आ गया, यह console.readline जो हम function use कर रहे न, वो कहां पर define हो हो है, वो बता है हमें, ठीक है, तो यह string के लिए बना है, हाँ, इसको defining क्या बता है, define करने का मतला होता है, कि message को बनाना, यहाँ पर उन्होंने message बनाया बता है, यहाँ पर हम उसे use करने है, console.readline को, ठीक है, अब console.readline string को get करने के लिए यह उस होता है, यहाँ पर भी लोबेश है कि लिए को, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ, लोबेशन समझ भाद आया, एक मिननल मुन एक मिनट अख्वा करने को, यहाँ पर लिख हो है, पर करने कि क्या पर लिख है, एक बने पर लेखा है, और करने के verde कम देए बनान इन्प लाद मर्ट विक स्व लाद नुल सिकरों, आपको टाइब देखने का मतलब है कि आप इसकी लाइबरी इसे नहीं जाने लेकिन मैं यह समझ रहा हूं कि यह इस पूरे इस पूरे रीड लाइन को कनवर्ट कर जिया किसके अंदर इंटेजर 32 के अंदर इंटेजर के अंदर मैंने इसको कनवर्ट किया किस मैं इन्टेजर में इस ने लिया है हुआ है अब यहां पर ने मिद्फ इसे ही लिया है ना ने इसे को इसे लिया है ने अब यह तो इसे पाद़ो यह क्या है में आउट्वुट में जाता हूं और आउट्वुट में अएरलिस्क में देखो क्या रेकावेग फिर्ट नौट इंप्लिसिट्ली गन्वर्ट टाइप स्टिंग टू विल्कुल ठीक है मसला या है कि यह जो टाइप यह तो स्टिंग यह यह तो यह तो भुशआ कि है जबके एज क्या है आ energy है ए पी जार यह अब मुझे से केन वकर Вас़ करना पड़ेगा ये फ़्लिट नहीं कर पा रहा आ तब मुझे करना पड़ेगा एक मैसर्ड होता है convert.toInt32, और यह इसके packets हो गए, ठीक है, इस पूरा method को उठाओ, हाँ, लेखना जुरूरी क्या है, यह आपको खुदी intelligence के अंदर provide केंटा है, इसकी intelligence चूज करोगे तो फायदे में रहोगे, अपनी तरफ से गोषिश करो, अगर इसकी intelligence आ रही है, तो इसको follow करो, जहाँ मेरा काम हो रहा है, तो मैं मिल रहा है, अपनी मत्तूबा चीज की intelligence के अंदर, इसका मतबब तुम सही जा रहे हो, ठीक है, यह 32 यह integer की type होती है, कि कौन से integer एक के इसके कितने digits खाएंगे, वह वाले 32 है, समझ दो मेरी बात, सही है, अच्छा, फिर मैंने user input से name और age input ले लि प्रोग्राम को, तो देखो, name और age दोनों के दोनों print होकर आ गए, चाहिए, मसला है आ तक, अच्छा, मैं session को end करता हूँ, सोड़ी जरी के लिए, हम दुबारा से join करता है, इतने लोग हैं स्वस्थ, जो link classroom पे update किया है, उसी link से दुबारा join करना है, चाहिए, foreign करो, foreign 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 foreign, मैं sign कर रहा हूँ, और start कर रहा हूँ, foreign join कर देना, क्योंकि limit पूरी हो दिया हमारी, गंज़ी जरी हम फूरी है, बड़ी है, बड़ी तुबाने स्वस्थ, हम दो हैं द आ्वःग, वा रहा हूँ, अबास्थ, अरूप्छवरी एम पूरी हम पूरी है, अर बदुबास्य everyday, तुबास़् झाहँ, इतना और किया हूँ निधा तुखी हम झाच, हम दोश機 बते झाल महादर हमाद का गवाई महादर हमाद क्या क्या कि यह कि कि यह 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 क्या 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 यह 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 कि हम बेवकु से यहां पर गया कि कंप्यूटर करो और मोबाइल बंद करो तुम्हार कंप्यूटर से अच्छा था है अप्टेग में क्लास में हमारी आइसा ही होता है बेटा अब कि अच्छा कि अभी लाइट के लिए है अच्छा अब लाइट के लिए अच्छा इनको बोले ज़्ली और लाइन आइस आइसे अच्छा केम्रा पर अपना मादा में ऑन निकाशन में लाइग अब अब महादर महात तारीक हो गई है तो बुलाए है अर्पेंडी जल्दी है अच्छा यहां तक मसला अभी तक अभी तक जो चीज़ें पूछेंगे कि महाद कहा हो भाई ओनलाइन क्यों नहीं आ रहे है महाद क्लास्रूम पर लिंक डाला है मैंने देखो लिंक पोस्त के जल्दी से वह मुझे आगी काम करा ने ऑपरेटर्स परने आगे नियुक्त कर रहे है अच्छा महाद आ रहे है तो लिंक रहे है था क्लास का ठीक है अच्छा हमाद और महाद से कहना यार यह लोग अलग-अलग क्प्विटर्स आए जाए जाए ताकि अलग-अलग अलग आजए और दूसरी बात यह कि भाई अब बड़ेटर्स पढ़ेंगे यह कॉंसरप्स इंचाला तम्हारे तुम्हें कि तोड़े से वाद मजबूत हो जाएंगे उसके साथ तत्च अच्छ देखो कोई नय प्रोग्राम कैसे बनाने अब विश्व अप तो खुला हूए लट से किसी ने तुम्हां उपन करके दे दिया ठीक है इसको मैं से लिख लेक हूं इसको इस टेफ्स यह नहीं होते भाई है जब प्रोग्राम लिखने के लिए ना शेस्टेफ्स क्या को प्रोट करा से काऊ ने शर टेंडर शर पिसस्टम डाट गना कुछ भी वटारिवटेर पैसल थेंदर इंडर अपका आपका स्क्रिप्ट के अंदर के अंदर कोई ओपर की फाइल है अधिक फाइल या कोई लेकर आना लाइबरी के नाम से ठीक है उसके बाद क्या होगी मेरे पास डिकलिरेशन और डेशन इनिशिलाइबेशन इस प्रोसीजर होगा कि जिसमें मैं कोई काम करूँ इस यहां पर एड हो रही होगी क्या होगा इस प्रेंट या आउटपुट क्योंकि अभी हमारा पर प्रेंट होगा है लेकिन हर जगा पर प्रेंट नहीं होगा कुछ जगाहों पर आउटपुट भी हमारे पर काफी होगा है यह नहीं दो प्रोडट्स अगर अगर यह वैलियो यह अन्सर आता है तो आप मुझे यह चीज दिखा दो कि पहले से बनी भी है प्रेंट नहीं किया आपने सिर्फ शो करनी है तो वह प्रेंट आउटपुट दोनों के अंदर आ जाएगी प्रेंट के अंदर दो लेकिन विंडोस पर लेंगे तो उसमें तो प्रेंट होता ही नहीं है ठीक है वह पर लेंगे और बागी उसको भी टाइगर करा दरेंगे अच्छा प्रिंट और आउटपुट क्या होता है कि कोई भी प्रोग्रेम एंड करना लाजमी होता है हमारे लिए इसके स्नैप्शॉट ले लो पिक्चर ले लो जो भी घंड़ने कर लिए कि शारे प्रेजेंट है कि अच्छा महाद हमाद तुम्हारे साथ ही बैठा गया हम तुम दौरों भाई साथ ही होगी कम्प्यूटर पर हो इसा करो कोई एक बंदा ना अपना फोन आउन कर लो कि यहां महाद के नाम से आ रहे मैंने इसका स्नैप्शॉट लेना है टेंडेंस हां तो हम माद तो हम अपना फोन आ लो कि यहां पर महाद का नाम तो आ रहे हम मान नाम नहीं आई रहा है जब तुम कर लो तो मुझे बताओ जब करेंक बजा तो मुझे बताना ठीक है अच्छा तो बाई यह सारे स्टेप्स लोगा ने कहा के लिखा होता फिर्स्टेप्स बिंडो में जाए बंदा वहाँ पे जाएं आप सी शार्ट करें लेट से तुम लोगा मैं से किसी निखाता क कि खर लोमार्स प्रणраना भूर गसे हुए होते हैं उनके नंदर पेश यसमे के प्रॉब्लमस है अनके लिए कृष्पियों करेंगे उन को को declare or define करना ठीक है यह नहीं उनको declare कर देना कि यह variable है अब उनकी type को define कर देना कि यह इस type के होंगे ठीक है third step क्या होगा third step यह होगा कि अगर required है तो उनकी values को assign करना वो values आप भी जा सकते हो और वो values user छे भी आप input ले सकते हो ठीक है fourth step क्या होगा fourth step क्या होगा fourth step उन दो values का यह किसी भी वैलियू का यह यह function बनाना है तो यह fourth step में क्या कर रहे हो गया कोई एक procedure follow कर जोगे कोई भी लेट से आपने कोई बहुत बड़ी application मनानी है तब यह six steps की काम आएंगे ठीक है fourth step अगर एक बहुत बड़ी enterprise application मनानी है तब भी fourth step के अंदर क्या करोगे अपनी application के जितना भी logic है ना जो भी procedure है वह बनाऊगे यह कौन marker से लिख रहा है यहाँ अब यह अच्छा चलो अच्छी बात है good ठीक है अच्छा connected डखना अभी फिला लाल अभी connected डखना डिस्कनेक्ट मत करना इसे को disconnect करूँगा लेकिन वह एक दू सेकंट के लिए करूगा अच्छा तो declaration और definition हो गई initialization क्या होगी किसी भी step पर user से input लेना या आप खुछ से value दे दो procedure के अंदर क्या आएगा जो भी आप procedure पर फिफ्ट step के अंदर क्या होगा कि आपने क्या करना है अब decide करना है कि यह procedure तो हो गया इस procedure के सिले में user के बाद output क्या जाएगा ठीक है वह output decide करना और end program को क्या कर देना जो ची start हो यह वो भी end जरूर होगी ऐसा ना हो कि आपकी condition खुली रहे जाए लेक्ट आप fx की बात करते है हमने fx को start किया ऐसा ना हो कि else का जो bracket आप खुला रहे जाए तो end का मतलब क्या होता है किसी भी तरिके पे लेक्स अगर आप classes की बात करें तो class का bracket ना on ना off रहे है main का bracket on तो किया था start करते हैं के time लेकिन main का bracket off नहीं किया यह वाले main का method let's say यह वाला main method तो खुद बनावा आता है करको तुम्हें बोलते हैं कि पेपर पर टाइप करना है यह code थोड़ा सा थोड़ा से दे दिया आपको कहने कि पेपर टाइप करके दे दो यह तो आपने पेपर यह six steps कैसे follow करना है आपने bracket down कर दिया main का अब आप यह off करना भूल रहा है तो end में आपके एंड नहीं गया है इसका मतलब आपने स्ट्राइब को कर दिया है आपने पर प्रोग्राम एंड नहीं गया है कि तो है कि मसला यहां तक सबको कि अच्छा कि अच्छा तो अपके सागरते हैं कि नहीं प्रोग्राम में आता है इसका स्नैप्शोट लिए तो ले लो याद कि मैं लेदा तुम सब्सक्राइब कर दो कि अधार यहीं कि अधार कि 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 सिक्सक्राइब प्रोग्राइमें और यह उन्लाइन चासिज ना बड़ी कोई वो चल नहीं है अभी प्रोग्राइम बनाने तो कैसे बनेगा प्रोजेक्ट करेंगे एंटर करेंगे ठीक है यह वही वाली विंडो देदेगा जो अच्छा एधम तुम नहीं आयते हैं फिर्स क्लास है सुमारी एधम मैं 2019 विच्वल स्ट्रोडियो यूज़ कर जाँ ठीक है टू आइटी वर्जेण MRS विच्व नहीं प्रॉब्लम करेंगा आ तो नहीं करना बिल्कुलSorry में नहीं नहीं हुर के रिखाव नहीं तो हमिनेग्पाध नहीं क whiskey amo मैं हुआ कि अभी क्नेलए इसे तक प्लेट्वाम नहीं स्लिक्त रसिया को इसके बाद ही अप्लिकेशन की टाइप बताएगा कि धी विंडोस के अंदर कौंड कौन कौन designers होती है तो टेक्स्टौ gouff है इसके बाद है Quốc छे लेट लिए इन कौनसी करके उप्धे लेट है कौनसी करने है यहां से अपनी वर्क्षेस बता सकते हो कि अपने डेटा अपने सेफ़का करना है ठीक है मैं फिलाल इसी के जहां पर भी यह सेफ कर रहा है वहीं पर जाने दे रहा हूं कोई मसला नहीं है और क्रिएट कर दो इस प्रिएट हो जाएगी अप्लिकेशन हां बोलो कि अधियो है पुरा थेज बोलो आवास नहीं आ लीज़ीशन पर नहीं यह खुछ एंब इसको होता ही है अधिया है में फार के सब्सक्राइब रर्लाज बढ़तों को लुए अधिया होतं आप उसके अंधिया है विए आप्याइच अधि यह था है यह था कि में समय करते हैं है रिलेशनल अपरेटर भी बढ़ने है और एक अपरेटर होता है असाइम्मेंट ऑपरेटर तो बहुत असान होता है कि अपरेटर अभी बोलें सब्सक्राइब आए जिए कि अ आच कि अ अच्छा बिटो जेख लो आईवाँ यू तु शट्यार माऊथ एंड प्ली लिसन भी मेरी बात तुनलो मुपीन बात में बात है कर ड़िया असाइनमेंट वप्रेटर होता है तो कि इए कुछ अप्रेटर होता है और वूपीन बुर्ण मानना ठीक एक अचाले बिल्कुल थीखे, अच्छा, तो assignment operator होता है, assignment operator के बाद दोता है arithmetic asmatic operator लेगी होता है, arithmetic operators ज्यादा होता है, इसके बाद कौन से operators होता है? सबस्क्रियो पिर कौन से होते हैं जी लॉजिकल ये के इंडिशनल कहलो ठीक है जो डिफाइन करें होता है वह भी मैस की क्लास होगे रहा है उसके अंदर पर अल्जेबर भी बढ़ाएंगे अल्चा कंडिशनल और अल्जिकल ये कुछ तीन चार टाइप के अपरेटर होते हैं ठीक है अब मैंने बात करनी थी असाइम्मेंट अपरेटर की तो असाइम्मेंट अपरेटर होता है ये नई इक्वल्स टू ये इक्वल्स टू असाइम्मेंट अपरेटर होता है ठीक है किस तरह से ये वैल्यूज असाइम्मेंट करने के काम आता है लेक्षे मैं बोलू ए इसका मतलब क्या होगा ए बराबर है कर एक डी के अच्छा फिर यागे असमेंट टीक अपरेटर तो ये होते हैं क्यों वारे अपरेटर झाल दो बने दो जो इस था ओंडर। दो दिधने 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 देती। ठीक है, later than or equal to, less than or equal to, फिर आगए मेरे पास, क्या चीज़, क्या कहेंगे इसे, हाँ, क्या कहेंगे इसे, equal equal to, equal equal to, अब यह क्या हो गया है नाट इक्वल टू क्यों नॉट इक्वल टू एक्स्रेमेशन मार्ट की वेज़ा से क्योंकि एक्स्रेमेशन साइन यह आपर मुझूद है इक्स्रेमेशन मार्ट इक्वल्स का मतावता है नॉट इक्वल टू इसके बाद कौन से आ गए यह अच्छा अर्फमेटिक नहीं है यह डिलेशनल है एक मिनिट रुप जाओ अर्फमेटिक तो ब्लस माइनस होता है जैन से निकल गया मेरे मिस्टेक यह रहे नहीं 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 बोले रहे लिए अधिक तो इसके अंदर यह पढ़ाई था मैं उसको इलग एलग करके बढ़ा रहाता हुआ तो इसके अंदर मैंने कल रिलेशनल पढाने के कि वहीं चल रहा है दिमाउट कि अधिशन सब्सक्राइब एडिशन सब्सक्राइब एक और भी होता है मोड्यूलस क्या करता है देखो रेट से सब्सक्राइब करें तक एसी क्या वेडियों यहां लिखूंके नीचे फोर आदा है यहां पर अरे मुद्दम भी बुरा वाई सबिल्पन मीडियों यहां रहे में हैं कि इसमें नहीं शुत मैं में सब्सक्राइब 5 इसमें मुश्क्राइब में पाना प्रसांज तरि आयांगे कि दिविजन में दस वैडियू भी होंगी लेट से टू की जगा 25 और पॉर की जगा 1256421 है बेशक कि दी बड़ी वैलियू है दिविजन तो इसी मैसेट से फॉलो होगी ना इसी मैसेट से होगी कि अधी अधी टायक्स जी कि ये ये मैं डिया के बाहर गळी के अंदर नहीं एव तल रहा है जो अच्छा इसा सुने मेरी बात सुने मेरी बात सुने अभी यहाँ पर विए उपर ही क्या होता है और किये? यह क्या होता है? और यह क्या होता? अमपीन इंटरावी के चिमने? अमपीन इंटरावी के चिमने? हं आप तुम नहीं बोलना और कि यहां करो लेकिन तुम न बनाने शेल मदो लंगर टो मत्रिक वैंटिस नहीं यहां मुझेба hè तुम्हें इसमल होताइड जय क्या होता बोटनांटि यह रिमाइंडर है यह उपर रिमाइंडर होता है माद बिल्कुल यह कॉशन्ट होता है यह कॉशन्ट होता है और यह रिमाइंडर होता है डिवीजन हो रहा है डिवीजन के अंदर नियूमिरेटर यह है यह यह रिमाइंडर होता है तो नियूमिरेटर और डिनामिनेटर दोनों अलग हैं आपे एक मिनेट उपना दरा गो नियूमिरेटर अंदर वह रिमाइंडर रहा है कि रिकॉर्ड हो रही है तो नहों कि वाद कि नहीं मैंने अन कर दिया थीक है तो नियुमिलेटर अलग और डिनॉमिलेटर अलग नियुमिलेटर यह वह होता है जो अंदर जाता है गरीक है इस केब के और डिनॉमिलेटर कि उतला अज बाहर रहता हैleg फाल आजगाँ एक्चेपल अब समय संझगे क्या मतलब है कि मिन मैं यह कहना चाहरा हूं। मैं यह कहना चाहराओ कि कॉश्ण्ट क्या होता हु और क्या होता है कि तूर्मनेडर कि यह होता है इंद सब्सक्राइब करें कि अब रिमेंडर कब बचता है जब हम क्या करते होते हैं जब हम मॉड्यूलस लेते हैं और कॉशंट जब आता है अब कोशंट का पातों प्रेंटर का बात एक मनें डुकना आद में दर एक आइडी स्वेर गदनला दर इधर के साथ हां अब तुनों कि वाला सुनेंगे अब बेद अधान इसना जब्सक्राइब उन्हों कि वाला सुनेंगे वो ठीक है अच्छा तो कॉशेंट कब आएगा जब मैं डिवीजन कर रहा हूं यानि 2 divided by 4 या 4 divided by 2 ठीक है 4 divided by 2 return कॉशेंट और 4 divided by 4 modulus 2 will return the reminder ठीक है तो हम स्क्रीन पर आता हम दुबार असे मॉड्यूलस का काम करने ना मैं मॉड्यूलस समझने के लिए तो परसंटेज का sign क्या करेगा याँ पर हमें क्या return करेगा reminder ठीक है अभी काम मिलेगा इसका मैं मैं टास्क हूंगा class के end पर यह करना है इवन नंबर निकालना है नंबर और यह अभी इसके अभी देखेंगे तो उसके साथ साथ तुम्हों को इस चेक करना है कि नंबर और यह इवन है ठीक है अच्छा फिर क्रेंट का मतलब क्या होता है value बडी चेक करना हूं मतलब क्या होता है वैल्यू बडी है या बराबर यह चेक करना हूं इन मैं लिख रहा हूं कि a equals to b, मैंने दो input लिये, दौनों values मैंने बराबर enter की, जब कि मैंने relation कैसे किया हुआ, a is not equal to, कहाँ कैसे भलोग? a is not equal to, b, बिल्कुल, जब हम यह से करें हैं कि condition true है या false है, ठीक है, तो हम क्या कर रहे होते हैं, यह not equal to लगा रहा हूँ, लिखना तो दोनों values को equal चाह रहा हूँ, ठीक है, मैंने क्या गिया, user input लिया, दोनों values लिया, input दोनों values का frame रहा है, but मैंने relation कौन सा लगाए भाए, मैंने relation लगाए भाए not equal to होगा, तो वो कहेगा कि आपने values तो same enter रही है, फिर भी आप यह कह रहो, यह निए आप values लिख same रहे हो, आप type same कर रहे हो, लेकिन आप कह रहे हो कि नई values दोना बराबर नहीं है, तो यह बात मेरी गलत है और साही है, reply, और साही है गलत है, मैंने लिखी है दो values same, जबकि मैं कह रहा हूँ कि दोनों values different है, बराबर नहीं है दोनोंगे, तो यह बात गलत है या चाही है, गलत है बिलकुल, क्यूंकि मैं लिख कुछ रहा हूँ, मैं computer को, मैं compiler को command कुछ दे रहा हूँ, जबकि मैं बात कुछ और कर रहा हूँ, सही है, अच्छा जी, इसके बात आगे देख लेते हैं, अब हमारे conditional operators आ गए या फिर logical operators आ गए, यह operators होता है हमारे, एंड, और, कौम कौम से होता हैं यह, एंड और, एंड का मतलब क्या होता है, उर्दु वाला और, और, यहांपर है confess, तनको समझ सबस्क्राइब लहांज है, यहांज लूसे होता है, अच्छा आब जला कॉमेंट से और, बार आघे गाहांपर होता है, गाम करना सुरू करते हैं अपर, एंड तो इसी लिंक पर दुबारा स्टाइङ कर रहा है कर दो चैक है जबारा से और लो को वेते भी बीटारा से आना है । किा मारे पार को डाइम याई बूर रही सेशन यहीं से पेयर बंदकर रहा हूं यहीं दुबारा से जोइन कर 3 जबू जड़ी से और याज पॉर्ण 40 मिनित अखले 40 मिनित आए इंशाला उसमें देखते हैं कि सदम कड़नी कोईश्च करेंगे ठीक है अच्छा जी तो आयम बैक और अच्छा जी ताइम बैक और अच्छा लूग कुछे बता दें आ गए तो अच्छा विश्चा त्यार मौई अब्दुल्ला एक मिनिट जारा रुपने अमाज्ञ सामोशी अच्छा पांचे अब बागी का हैं हम मात का हैं अब तम्हारा भाई का हैं वह भी यहीं पह रहे हैं ठीक है अच्छा अब्दुल्लाव है अब भी दो लोग नहीं है अब भी न अब दुलाफ है सब्सक्राइब अब भाई मेरे इंटरनेट इन तेपल है यार मुझे क्यों अब देख लेता है आप चाहिए अब भाई मेरे पास इंटरनेट की स्पीडिस नहीं अच्छी आ रही है उसके भी मुझे अरर दे रहा है कि यह देखो अब अब पास का देख लेता है भाई कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि हुआ कि अ कि यह दो पॉर पॉइंट सेवन तो इसमें भी आ रही है चलो अगर उसमें भी सिस्टीन आ रही है इतना हलका इंटरनेट नहीं मतलब फिर अच्छा दो वेरिवर लेते हैं इंटीजर ए इसमें वेर्यूज यूजर इंटर करेगा फिलाल मैं खुद एंटर कर रहा हूं इक्विस्टू इसमें लिखा है ना इंटीजर ए इस इक्विस्टू ट्वेल्व इस इक्विस्टू लगाए यह क्या कहलाएगा Assignment operator बिल्कुल ठीक है Assignment operator हम कहां यूज करते हैं values को equate करने के लिए यूज करते हैं तुमनों का task यह है कि भाई A की जो value है उसको B में रख देना है और B की value को A में रख देना है without taking any other variable सही है user से दो values का input लोगे ठीक है मिरे साथ बोलते जाओ बिल्कुल user से दो values का input लो A और B या तो values पहले से define कर दो ठीक है value A और value B फिर क्या करो उन दो values को इस तरह से करो यानि इस तरह से manipulate करो कि तुम्हें A को B में रख देना है और B को A में रख देना है रहिए मुझे काम कब दोगे तुम लोग class खत्म होने से पहले चलो साड़े 11.30 11.30 11.30 11.30 11.30 A को B में रखना है और B को A में रखना है देखो देखो लाइट को इंपिदार कर वाओ भाई देखो अब पहले से करके रखना था ना मैंने कहाद भी था पहले अभी जारवजे के बाद चले जाना अच्छा सुनो मेरी बात तुम्हारा गोल यह है कि तुम्हें A में 21 लेकर आने और B में 12 लेकर आने ऐसा नहीं होगा नहीं नहीं वैडियू यूजर इंटर करेगा और तुम्हें वैडियूस का इंपुट भी ए और B में लेना मैं कोट भी चेक करूँगा ठीक है लेकिन बात में कुछ इस तरह इनको एकुल करो या इसमें से माइनस करो या उसमें एडिशन सब्रेक्शन करो कि यह दोनों वैडियूस अपनी वैडियूस आपसमें इस्ट्रेंस करते हैं कि समझें मेरी बात एक को बी में लेकर आने और बी को किसमें लेकर आने हैं किसमें लेकर आने बी को एक अगर बी में लेकर आने तो बी को किसमें लेकर आना होगा यही तो काम करना है चलो ऐसा करते हैं यही तो टास्क है अच्छा ऐसा करते है एक बनाने की जारते हैं एक इंटीजर टाइब को बनाने की जारते हैं ठीक है अच्छा देख लो आप हमारे अटमेटिक अप्लेट के तलह भी चल जो होता है ठीक है मैंने एक और बना लिया result is equal to a plus p terminator result ठीक है और प्रिंट कर लो control plus f5 control plus f5 यूज़ रहा हूं है result सही प्रिंट हो रहा है दो नंबर्स का एडिशन ठीक है अब लेट सी मैं दो नंबर्स को सब्टेट कर ले जाओ दो नंबर्स को सब्टेक्शन ये सारे तो तुम लोगों कर लोगे ना ये करके नहीं दिखाने अच्छा अब मैं चेक करहा हूँ a greater than है b से तो क्या ये बड़ा है b से पका देख लो अब जर्ण देखो अब जर्ण देखो अब जर्ण देखो अब जर्ण देखो error आ रहे है अब जर्ण देखो पहले लिखा वाकर error क्या आ रहे है error आ रहे cannot implicitly convert type bool to int मसला यह है कि a और b तो इंटीजर है लेकिन इसका जो answer आएगा वो two और false में आएगा तो two और false के लिए हमने एक टाइप पढ़े थी जो की bool क्या लाती है है यहां पर क्या टाइप लेंगे bool अभी सही है क्योंकि answer तो boolean type में आएगा ना क्योंकि a बड़ी नहीं है ए तो छोटी है और मैं लिख रहा हूँ ए बड़ी है बी से चाहिए अब मैंने less than किर दिया तो अब true आ गया अब भी फॉल्स आना चाहिए क्यों क्योंकि ना greater than है ना बराबर है अब लेट्से मैं क्या रहा हूँ less than or equals to तो अब क्या सही आएगा जलत आएगा true आएगा फॉल्स आएगा और फॉल्स ना यहीं टो डबल उक्वस तु कर लेता है आइगा यहिए नहीं है तो अब करता है वो अब का करता है वो नोट इकवस टु वाला काम करता है ृ। थिक है रहा है मैं कहitzer हूं कि दोना पसम बराबर नहीं है और वाकरी में दोना पसम बराबर नहीं है तो answer क्या आ गया थ्रू आ आ गया false आ गया true आ गया good हिए true आ गया ना अच्छो देशो मैं एक इंदर रख रहा हूं 7 exclusively 2 20 यह को मैं पीजर में रखना हूं तो इसे आपको पर रखो तो क्या होगा मुकंब दार पर दिवाइड हो जाएगा और ऑफस में डिवाइड हो रहे है तो रिवेंडर जीरो बचाएगा अब यह तक पर मसला जी रख सकते हो लेकिन फिर यह यह नहीं आएगा कि अब रिमेंडर आएगा क्योंकि रिमेंडर वान है जो भी रिमेंडर पर बसे का वह आएगा कोशन नहीं आता है इसमें रिमेंडर आता है मडुल्स में आता है्ज़न जो दिविजन में आता है हला न अरे मुझे शेंडर जाइए ना मुझे कोशन से कोई तालोग ही नज robi ए-सक अंदर मेरी बात बात संध यह नहीं संध यह अच्छा आगे क्या करते हैं यह कोड जाना यह जो क्लास का कोड है मैं तो लों को दे दूंगा अच्छा नुट्पैट की फाइल में रनाकर तो तुम लोग अपने बास वेक्टेस्ट करने के टाइम पर बेशक ओपन करके देखना मसला नहीं है ठीक है आगे सलता है नहीं आप रोड़िया में आप जी है हाँ हाँ है बिलकर अच्छा अच्छा नहीं कर सकते हैं आपको इसको डायमिक इस तरह से बनाना है कि रिंज घर में को यूजर इंपूट भी करें तो यह आपको डायूश को डेले चेंज करके देले चेंज करके देले इस चेंज जो अब लोग देखा होगे ना तो तुम साप के देखा होगे ना वो वर्ट के उपर तुम लोगों से लॉजिक बनवा देखा हूं उसको इस कोड में समलोगों ने करना है आइ नए नाई नोग गांए प्रेक्टिक नेक्स पुन मैंडर्ट। प्रेक्टिस ही करते रहो तुम। तुम वह सोफ्टिर आउस में भी जाओगे तो बोलोगे फिर पुराने वाला पोट देते हैं। उसी से मैं नए अब सॉफ्टिर बना लेता हूँ। मैंने मैंने कोई नहीं लॉजिक बनानी नहीं है। तो वह उसी के लिए तैयार ही कर रहे हैं। उसी के लिए कर रहे हैं। तो अभी से मैनस करो ना अभी से लॉजिक बनागा। बुरा नहीं माना बिटा मैं। अभी तो मैं टास्क करना है शावज। आचा मैं जोगिक बनना हो गांगा टेंशन निलो बड्यों को अच्छा खेंड़ करते हैं अब लेट से मैंने स्ट्रेक करना है कोई मैं वेरीबल बना लिता हूं इंट कई बना लिता हूं और वेरीबल है जी इसे रों यूजर खेंट लेते हैं पुर्फेल डॉट एज हम तुम से ख्यान से रहना देखना तो टॉट रीड लाइं तो यह उसे इंट पूट ले रहे हैं इससे पहले हम यूजर को कहते हैं वहलकूम यूजर और प्लीज अपनी एज्टर करें ठीक है अब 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 ब्सक्राइब कि यहां पर देखुए कैलर आ रहे हैं यह कैलर है जी टिक्स्त लाइन ओफ टेक्टर इसने नंबर नहीं का इसने यह नहीं का कि एवरी वैल्यू यह पर स्ट्रिंग डिफाइन जिवह हुआ है तो कंश्टर रूट रिए बने हैं स्रिंग्स के लिए बना है मैं इंटीजर के लिए यूज़ कर रहा हूं मुझे क्या करना पड़ेगा इसको कनवर्ट करना पड़ेगा इंटीजर के अंदर तो इसके तरीका होता है इसके स्वाल बैके समेट पूरे मैसेड को उठा के इसमें रखतो अब देखो अब लेकिन यूज़ करो विज़र स्टूडियो के टूर्स को यह दे रहा है जारा पहतर है अब मैंने चेक यह करना है कि अगर है कि अग्यव एग अग्यव एग अग्यव देखो एक टीन तो ओकिन ठीक है तो मैंने इसको का कि जी अगर आपकी एज इतनी है तो आप फिर अकाउंट ओपन कर सकते हो दर्वाइद हम आपको अकाउंट ओपन करने की जादस नहीं चलिए चाहिए क्या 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 हाँ वह यह फाल फाली कंडिशन है और एल्स के अंदर लगा दो कि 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 आपको यह पता करना है कि आपको जो नंबर यूजर ने जो नंबर एंटर किया यूजर एक वैडियो एंटर करेगा आपको पता करके यह बताना है कि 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 अए यूजर कोई भी नंबर एंटर कर सकता है तीक है तुम्हें तू को सैट करना है वेरियबल का नाम बॉक्स वेरियबल का नाम ट्राइंगल तुम्हें यूजर इंपुट को मॉड्यूलर्स करवाना है अरे बड़ा गंदा बना तुम्हें यूजर इंपुट को मॉड्यूलर्स करवाना है तू से और आंसर आंसर अगर जीरो हुआ तो इसका मतलब क्या है यह नंबर क्या है मॉज़र्स अभी सबाद करो नचरब मॉड्यूलर्स तू से बराबर थे जीरो के तो इसका प्रभाद करना है समागर्ण लो जाट इसको इसकी स्वेस्ड प्रविक आप कर ऑस सियु पेश्लीकितान भी स्पेख आप ने फार बेसा है कि तर्व चार वजे तक का टाइम है लेकिन को उसके अंदर कि आप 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 में चार वजे के बाद इसमें नहीं कर रहा है नंबर के जाएंगे ठीक है मैं अफारिम्ट रखाइंग कर रहा हूं अच्छा यह तो हो गया अब जो वेरीबल में तुमसे कह रहा है था कि किस चरज से दू वेरीबल के साथ तुम्हें खेलना है अच्छा मैं तुम्हें करके दिखाते हैं अच्छा मैं अच्छा मैं अच्छा मैंने तुम लोगों से कहा था इंट ए इक्वल्स टू और लेट से एंट वीडि़ीफ टू पाई हैं मैंने क्या कहता है मैंने खाता है एक की वेरी में रखें ओर बी Celia ए में रखें definitive को खाता है तो मैंने कहता है हम करें चलो eject लो और लेता है कि आप नप पासवर नहीं हो गाएगा अग्जाए कि अभी में उसको बोल नहीं दो कम स्कॉन ऑड़ा है कम जो अजिक बोल तो रहा है अच्छा अब दुला ऐदा नहीं होगा कल को तू की जगा ट्वैंटी-4 आजएगा तो 24 में एक करोगे और बी जगा जाँ टू और बी मे पहुँए, तब भी तुन्वार प्रोगेपदेश रेकना है, अच्छा स्टेप, देखना ज़रा, पहले स्टेप, दूसरा स्टेप देखना, A, D, C तीन वेरियबल से काम करेंगे हमके वाला ठीक है? एज तमने कहा तो सर तीन वेरियबल से करने हैं मैंने कहा चलो ठीक है A is equals to 4 Step 2 कर रहे हैं हम लोग 3 is equals to 5 Step 3 पर आगए Step 2 Step number Step number Step number 4 कर रहे हैं Step 5 पर पहले से लिख लेता है यह वाला ब्रैकेट है ना मेरा Step 5 तो भाई इस ब्रैकेट पर पहले से लिख देता हूं है Step 6 Step 4 और 5 रहे गए Step 4 Step 4 में क्या करना है मैंने A को B में रखना और B को तो फिर अगर B request to A request to B कर दूँँगा इन दौनों की value तो किसी में भी नहीं देंगी अगर A की value B में चली जाएगी तो B की value क्या करेगी तो B की value A में कैसे लेकर रहाँगा हम अंदरे बैट को मेरी आगई है ना हमें करने है Let's say मैंने तीसरे variable भी लेकर आएंगे ना हम लोग तो वो भी ऐसे नहीं आ जाएगी कि बस मैंने कहा और वो value आ गई इसके क्या करेंगे देखो step 4 में क्या करो Let's say मैंने C भी आए ना C अभी तक कुछ नहीं काम कर रहा तो C को बराबर कर दो एक है C के अंदर कुछ पढ़ा का नहीं है वह सकती C को एक बराबर कर दो हागी अब C के अंदर के आगिय है C के अंदर आगी आगिय है इसका मतब्ब्ध ए तो मसना नहीं है तो A को में कहते तो एक के अंदर तो कुछ भी नहीं ना यानि A के अंदर कुछ है भी तो मसला नहीं है किनके A की वैल्यू तो C में जा चुकी है जा चुकी है अब A के अंदर अगर में B भी रेख लूँगा तो कुछ नहीं होगा ऐसा ही है ठीक है अब मुझे क्या कर नहीं A को तुम नहीं B के बराबर कर दिया यानि A के अंदर तो 5 आ गया होगा अब मुझे B के अंदर क्या लेकर आना है ड़ते नहीं होगी सही है अब समझे देखो मैंने क्या का था मैंने का था मुझे ए को बी में रखना और बी को ए में रखना है टीक है, A की वेरियू 4 है B की वेरियू 5 है, सही है? एक मैंने तिसरे वैरिबन के सांद है लेकिन तीसरे वैरिबन लेसे पहले स समझ जातें बगार तीसरे वैरिबन के साथ होते है A is equal to 4 B is equal to 5 Now I just want A B में चाल जाए B A में आ जाए कैसे? मैंने क्या किया C को बराबर गल दिया किसके? तो अब C में क्या आ गया? और आ गया अब A का काम कुछ नहीं है यानि A को अगर मैं किसी और value को भी अफाइन कर दुमारे यानि फर्स करो A के अंदर मैं नहीं value भी लहाँगा तो मुझे कोई problem होगी या नहीं आएगी? नहीं आएगी क्यू? क्यों मैंने A की value तो C को दे दिया और C बिल्कुल safe चल रहा है ठीक है? मैंने क्या किया? A को बराबर गल दिया किसके? ठीक है अब मुझे A की value B में लेकर चानी थी तो A की value कहाँ पड़ी भी थी? C में तो मैंने क्या किया? B को बराबर गर दिया ठीक है तो B के अंदर किसकी value आ गई? C के इनडरेक्ली B के अंदर किसकी value आ गई? यह रहा na B को मैंने C के बराबर किया indirectly C के अंदर क्या बढ़ा हो था A और A क्या था 4 तो B A 4 था ना पहले starting में अब B क्या हो गया 4 हो गया और A क्या हो गया 5 हो गया अब जब मैं इंको print करूंगा of A is equals to कि कि इसकी में आ रही है मुझा है running out of time 10 minutes हाँ 10 minutes पर खदम करें रुक ज़ा ठीक है इस रूश को plus के fine के साथ ठीक है भई यह यह concatenate करने का तरीका होता है यहाँ पर और भी method से होता है लेकिन इसलाल यह concatenate करने का तरीका होता है यहाँ पर मैं ऐसा करता हूं दूसरे method को प्राइकर लेता हूं दॉलर के साथ पर जाना चाहिए है क्या चीज क्या चीज क्या चीज भूमी भी नहीं है चला अब असान हो गया देखो जहन को अगर खोलो गया ना तो समझ में आएगा क्या समझ में नहीं आएगा यह लाइन समझ में नहीं आई अचा देखो होता क्या है concatenation का यह तरीका होता है सी शार्ट के अंदर फ्रसा डिफ्रेंट भी आप काम कर रहे होते हो सी शार्ट में होता है क्या डॉलर का साइन लगा होगे इंवडिट कॉमा के से पहले और उसके बात क्या करोगे जहां पर भी वैरिबल यूज करना हो वहाँ पर क्या करो कड़ी प्रकेट के अंदर वैरिबल यूज कर लो फटम डॉलर का साइन लगाओ इंवडिट कॉमा जो पिन क्लोज करो और इनके अंदर जो भी संटेंस लिख रहे हो अब ए लिखना जाना मैंने तो नहीं लिख सकता रहा तो यहां पर डारेक्ली वैरिबल का नाम लिख सकता है बात में लिखने की जरूरत नहीं पड़ती ठीक है और वैरियोस भी मेंने बराबर करें दी तो उसमें कंफ्यूजन कोई कंफ्यूजन ने तो पूछ लो भी भी अपका पूछ लो को असला नहीं है कोई तो पूछ लो को इश्यों नहीं है ठीक है हाँ यार यह जरूरी है अच्छा दोहर बार 15 से पहले की डॉरर का साइन नहीं चलता था यह जो मैंन कॉन्टेशन की है यह मैंन कॉन्टेशन की है ठीक है यह 2015 के विश्व स्टूडियो से पहले के वर्जन से अंदर नहीं को नहीं मिलेगी ठीक है उसे आगे की वर्जन से खुसमे भी तक मसला है यह तक तो तुम capitalS वाला काम करके दिखाएं पा Etihad कि अब भरोसा नहीं है तुमनों को भाई पर कि एक की वैडियू का थी और भी की वैडियू का थी रुक जो अभी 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 नजरें दर अधर नहों मैं दिखाऊंगा और यहां पर क्या रही है एक की कि अधर नहीं फिर मैं आज वरोसा नहीं नहीं तुम भरोसा नहीं करते यार मुस्त वरोसा किया करो अधर एक इंदर क्या गया देखो यह पहले क्या था और अब क्या गया अब त्राइब करेंगे जी नहीं वह आप नहीं करना है अगली क्लास तक का टास्क यह है कि आपने बगएर सीसरा वेरियेबल लिये दो वेरियेबल के अंदर ही आपने यह काम मुझे करके दिखाना है कोशिश नहीं करेंगे मैं भी अफैन्मेंट दे रहा हूं अगली क्लास के अंदर आप लोगों ने काम करिया मुझे लिखाना है लाजबी हमने कंडिशनल ऑपरेटर या लॉजिकल ऑपरेटर लाजबर नहीं किये कि यह वरतन कौन मजा रहा है यार अशनल मेरी बात सुन लोग परेए मेरी बात सुनने हैं करना यह है कि नेक्स क्लास के अंदर नेक्स क्लास से पहले पहले यह नहीं कल रात तक कल शाम तक मैं भी असाइन्मेंट गूपर आपकर रहा हूं वहां पर लेट असाइन्मेंट के अंदर मैं नंबर कट करूँगा अगर टाइम के अंदर तुम लोगों ने सब्मेट करवा दिया तो बेस्ट है ताइम के बाद सब्मेट मत करवाना है ठीक है एक आज शाम चार बज़े और दूसरा कल शाम पांच बज़े तूसरा वहला यह है तो मैं करना यह है एक वैल्यू ऐसे ही वी में रखनी है और बी की वैल्यू ए में रखनी है विदाउट टेकिंग इस थर्ड वैरियेबल लिये बगए ठीक है ठीक है चलो देखते है लिट्सी ठीक है विज्वल सुडियो नेक्स क्लास में जिसके पास नहीं होगा वह अपना नुकसान खुद करेगा कि अब आगे की जो चीज़ें होंगी रहा मैं उसके अंदर तुम लोगों के साथ साम कर रहा हूंगा तो तुम लोगों को इ है तो यार यह कंटेन ही अहीं डाईगा वहीं से आज शान चाल विजह तक कुमें करना है इविन और नम्बर वाला उट। अर आफ नुख ने पता करना है कि वेजर नंबर इस विज पैलको और दूसरा वाला जो टास्क ही है तुमनें करना है कल तक यानि कल शांब पांट तरह एक वैल्यू बी में बी की वैल्यू ए में यहां मैं कोड तो रख रहा हूं ठीक है तो अब जाना में तो नहों कि रिंडंस वार करने दो यह रेंदम्स की आप मैं अभी तो फिलाल स्टैप शॉट ले रहा हूंगे अस्याइम्मेंट करा दो कि यह बाय कर दो कर दो को अब गाँ आए कि अब आए कि अब आए एक दो पीन चार पाँ चेट आख राख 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 मेरी अब 11 Satilon सुन रोगर ऑसाओ तुछ सार इस अधिक करो कोई भी ख्याया से वड़ए क्लास के अंदर दौन डाइनों ना करें तो जादे होते हैं तो अब अब लेक बार जादव जादी प्रॉब्लम आती है । है पंद्रस बोला है उसके लाइज नहीं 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 जाएज लोग जाद है और वह परिशानी हो जाएगी मुझे बहुत जादा कि उसके अंदर हर कोई सवाल कर रहा हुता तुम लोगों को प्रबलम होगी वो बेकार सा लगेगा सेशन में से भी तुम लोगो ठीक है इंशाला मिलने बरसों मैं डिसकनेट कर रहा हूं मैंने स्नेप्शोट एली है वाई वाई वो बिदा है वाई कर दो कर दो कर दो losing झाल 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 झाल